नमस्कार मित्रों, आप सभी का स्वागत है हमारे आज के सेशन में। आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। हमारा जो आज का सेशन है उसमें हम बात करेंगे राइस के प्रोडक्शन के बारे में, उसके फर्टिलाइज़र मैनेजमेंट के बारे में, वीड मैनेजमेंट, वाटर मैनेजमेंट और इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट के बारे में। तो चलिए आइए बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि Rice cultivation का सिस्टम क्या-क्या है। तो ट्रेडिशनली जो राइस फार्मिंग India में होती थी उसको दो तरीके से क्लासिफाई किया जाता था, वेटलैंड यानी कि जो लो लैंड राइस है वो, और दूसरा होता था कि ड्राई लैंड या कि अपलैंड राइस जो है वहाँ पे। तो उसी के हिसाब से अलग-अलग प्रैक्टिसेस, कल्चरल प्रैक्टिसेस जो थी वो डेवलप हुई थी। किस किस पे डिपेंड करता था वो कि जैसे जो सॉइल टाइप है जिस लैंड का, एरिया का, वहाँ पे सीज़न क्या हो रहा है, रेनफॉल का पैटर्न कैसा है, इरिगेशन सोर्स कैसा है और ग्रोइंग कंडीशंस क्या क्या है। तो उस सब पे डिपेंड करता था कि किस टाइप की कल्चरल प्रैक्टिसेस हम राइस के लिए लेंगे। बट then क्या हुआ कि जैसे जैसे हमारा राइस में हाई यील्डिंग वैरायटीज़ आई, फोटो इनसेंसिटिव और फर्टिलाइज़र रिस्पॉन्सिव वैरायटीज़, हाइब्रिड्स, ये सब डेवलप हुए, तो उससे क्या हुआ कि हमारा जो क्रॉपिंग पैटर्न था वो भी काफ़ी हद तक चेंज हुआ। तो उसी के हिसाब से अगर हम देखें तो हमने राइस के तीन मेजर कल्टीवेशन सिस्टम्स डेवलप किए हैं। पहला सिस्टम है इसका ड्राई कल्टीवेशन। तो जो ड्राई कल्टीवेशन है इसमें क्या होता है कि ये जनरली रेन फेड इकोसिस्टम्स में होता है। इसमें क्या होता है कि क्योंकि ये ड्राई है, रेन फेड में हो रहा है और बाहर से इसलिए कोई फैसिलिटीज़ इरिगेशन की प्रोवाइड नहीं की जाती। इसमें क्या होता था कि जनरली ड्राउट एनिमल या फिर डिस्क हैरो की मदद से जो है लैंड को प्रिपेयर किया जाता है, उसको प्लो किया जाता है ताकि वीड्स वगैरह हट जाए और जो टिल्थ है वो काफ़ी फाइन हो जाए। तो जो सीड्स होती हैं वो डायरेक्टली हम सो करते हैं बाय ब्रॉडकास्टिंग या फिर लाइन सोइंग कर देते हैं। तो इसमें generally tall traditional varieties use होती थी, उनके साथ अर्ली मैच्योरिटी या ड्राउट टॉलरेंट वैरायटीज़ यूज़ करी जाती है और इसमें कोई ख़ास केमिकल फर्टिलाइजर्स यूज़ नहीं होते। और सारा जो भी काम है लैंड प्रिपरेशन से लेके सीडलिंग, हार्वेस्टिंग, थ्रेशिंग, ये सारा मैनुअली होता है। नेक्स्ट टाइप का जो कल्टीवेशन है वो है सेमी ड्राई कल्टीवेशन। तो इसमें क्या करते हैं कि सीड्स की सोइंग तो वैसे ही होती है जैसे ड्राई कल्टीवेशन में हुई, पहली बारिश के बाद सीड्स को सो कर दिया। पर इसमें क्या होता है कि जैसे 45 से 60 दिन के बाद क्या होता है कि जब मानसून एक्टिव हो जाता है तो रेन वाटर जो है वो सारा का सारा फील्ड में भर दिया जाता है और फिर उसके बाद दोबारा से प्लाविंग होती है और उसके बाद जो है हम उसको एज अ वेटलैंड क्रॉप लेते हैं और उसमें सारी कल्टीवेशन कल्चरल प्रैक्टिसेस जो हैं वो उसी तरीके से होते हैं। तो इस सिस्टम को जनरली बोलते हैं भूषण कल्टीवेशन और इसको उड़ीसा और मध्य प्रदेश में बहुत ज़्यादा होता है।
और इसमें क्या फ़ायदा होता है कि वीड्स इसमें ज़्यादा ग्रो नहीं कर पाती और जो पेस्ट का अटैक है, जैसे कि राइस गैल मिर्च का, ये सब भी कंट्रोल हो पाता है। तो नेक्स्ट हमारा है वेट कल्टीवेशन। इस सिस्टम में क्या होता है कि वाटर की सप्लाई बहुत अच्छे से अश्योर की जाती है, या तो रेनफॉल की तरह से या फिर इरिगेशन से या दोनों से। तो इसमें सबसे पहले लैंड को प्रिपेयर किया जाता है, अच्छे से उसकी प्लाउिंग करते हैं, उसके बाद तीन से पाँच सेंटीमीटर के स्टैंडिंग वाटर में पडलिंग की जाती है। अब पडलिंग से क्या होता है कि जो फील्ड होती है वो बहुत सॉफ्ट हो जाती है, ताकि उसमें आराम से ट्रांसप्लांटिंग की जा सके। पडलिंग का एक और फ़ायदा होता है कि पर्कुलेशन लॉसेस कम होते हैं और वीड कंट्रोल होती है। पडलिंग को जनरली बुलक कार्ड्स के थ्रू या प्लाव या वुडन प्लांट के थ्रू किया जाता है और उससे क्या होता है कि बड़े बड़े फार्म्स में जनरली हो पाती है। पावर टिलर्स, ट्रैक्टर माउंटेड, और इन सबसे क्या होता है कि बहुत ही अच्छा एक सॉइल बहुत अच्छा प्रिपेयर हो जाती है, जिससे कि आराम से ट्रांसप्लांटिंग हो सके। अब हम बात करते हैं कि किस तरह से राइस को अलग अलग इकोलॉजिकल कंडीशंस में ग्रो किया जाता है। सबसे पहले हम देखते हैं कि सबसे ज़्यादा जो राइस ग्रो हो रहा है वो है हमारा इरीगेटेड ट्रांसप्लांटेड राइस। तो वो इरीगेटेड कंडीशंस में एज अ ट्रांसप्लांटेड क्रॉप हम राइस को ग्रो करते हैं। अराउंड 45% राइस इस तरह से ग्रो किया जाता है। इसमें डायरेक्टली जो जर्मिनेटेड सीडलिंग्स हैं उनको पडल फील्ड में लगाया जाता है और उसमें सबसे इम्पॉर्टेंट क्या होता है कि इरिगेशन वाटर बहुत ज़्यादा मिले और लेबर की अवेलेबिलिटी बहुत अच्छी हो, तो ये बहुत आसानी से हो जाता है। तो राइस के ट्रांसप्लांट करने से पहले एक सबसे इम्पॉर्टेंट स्टेप है, वो है कि आप नर्सरी रेज करें। तो नर्सरी रेजिंग बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है। उसमें क्या होता है कि हमारे जो राइस के छोटे छोटे सीडलिंग्स होते हैं उनको ग्रो किया जाता है और नर्सरी को अलग अलग टाइप से रेज किया जा सकता है। सॉइल टाइप के ऊपर ध्यान देते हुए अगर हम देखें कि वहाँ अलग अलग किस टाइप की सॉइल है, इरिगेशन वाटर कितना मिल रहा है और सीजनल फैक्टर्स क्या क्या हैं वहाँ पे, तो उन सब का ध्यान रखते हुए हम नर्सरी को अलग अलग तरीके से ग्रो कर सकते हैं। और उसमें मेजर हम तीन तरीके से ग्रो करते हैं। पहला है हमारा वेट नर्सरी, दूसरा है हमारा ड्राई नर्सरी, तीसरा है dapog method यूज़ करके। तो सबसे पहले हम बात करते हैं वेट नर्सरी के बारे में। तो वेट नर्सरी में सीड बेड को ट्रांसप्लांटिंग से कुछ 25 से 30 दिन पहले प्रिपेयर किया जाता है। उसमें क्या करते हैं कि हम सीड की दो बार अच्छे से प्लाउइंग कर देते हैं ड्राई कंडीशंस में, उसके बाद पडलिंग करते हैं स्टैंडिंग वाटर में, अराउंड टू दो से तीन सेंटीमीटर डीप वाटर होना चाहिए और फिर उसमें पडलिंग की जाती है, तीन बार की जाती है पाँच पाँच दिन के इंटरवल्स पे।
जो टोटल सीड बेड एरिया है वो टोटल एरिया का टेन परसेंट होना चाहिए और हर सौ मीटर स्क्वायर के सीड बेड पे नाइट्रो नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम पॉइंट फाइव से one K G nitrogen, point five K G P two O five और point five K G K two O डालना पड़ता है लेवलिंग करने से पहले नर्सरी बेड की। तो ये डाल दिया जाता है, उसके बाद लेवलिंग कर दी जाती है। रबी सीज़न में अगर हम ग्रो कर रहे हैं तो उसमें फास्फोरस का जो डोज है वो डबल कर दिया जाता है, जहाँ पे ज़्यादा कम टेम्परेचर होता है तो। और अगर हम बात करें सीड्स की, तो सीड्स को सोक किया जाता है गनी बैग्स में अराउंड फोर्टी एट घंटे पहले, ताकि उनको अच्छे से इंक्यूबेट किया जा सके राइस स्ट्रॉस के साथ, और थोड़ा थोड़ा उस पर पानी छिड़क देते हैं। फिर सीड ट्रीटमेंट करते हैं और जो हमारा स्प्राउटेड सीड्स होते हैं उनको हम ब्रॉडकास्ट कर देते हैं सीड बेड जो हमने बनाया है उसके ऊपर। अगर पेस्ट अफेक्टेड एरियाज़ हैं तो वहाँ पे आप फोरेट ग्रैनुल्स यूज़ कर सकते हैं ताकि गैलमेज और स्टेम बोरर ना लगे। ऑल्टरनेटिवली हम बाकी दूसरे स्पेस केमिकल्स भी यूज़ कर सकते हैं इसमें, बट अगर आप नहीं करना चाह रहे हैं तो well and good. Water level को अराउंड दो से तीन सेंटीमीटर की डेप्थ पे मेंटेन किया जाता है और नाइट्रोजन फर्टिलाइज़र की टॉप ड्रेसिंग की जाती है point three to point six K G nitrogen पर हंड्रेड मीटर स्क्वायर। सीडलिंग के इमर्ज होने के पंद्रह दिन के बाद वीडिंग कर सकते हैं, मैनुअली की जाती है। और सीडलिंग्स जो हैं अराउंड जर्मिनेशन के पच्चीस से तीस दिन के बाद जो है ट्रांसप्लांटिंग के लिए तैयार हो जाती हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं ड्राई नर्सरी की। ड्राई नर्सरी को रेज करने का जो प्रोसीजर होता है वो ऑलमोस्ट सेम है एज वेट नर्सरी, और उसमें सिर्फ ये डिफरेंस होता है कि जो फील्ड है उसको हम तीन चार बार प्लोइंग करते हैं पाँच दिन के इंटरवल पर। वो कब करते हैं? जब मानसून आ जाता है तब, ठीक है। तो ड्राई सीड्स को हम फिर उसके बाद ब्रॉडकास्ट कर देते हैं या फिर क्लोज लाइंस में डाल देते हैं और फिर उसके ऊपर थोड़ी सी सॉइल डाल देते हैं। जब भी हमें ऐसा लगता है कि कुछ मोनोकॉट वीड्स अगर परेशानी क्रिएट करेंगी तो उस पर ब्यूटाक्लोर डाल दिया एक के जी ए आई पर हेक्टेयर, और या हैंड वीडिंग कर दी एक हफ्ते बाद। ड्राई बेड्स को हम फ्रीक्वेंटली इरिगेट भी करते हैं। अगर जो हमारी सॉइल है वो कैलकेरियस है या हाईली अल्कलाइन है तो जो सीड्स हैं उनको हम ओवरनाइट सोक कर देते हैं दो परसेंट फेरस सल्फेट सॉल्यूशन में, ताकि नर्सरी में ना हो प्रॉब्लम।
अगर हमारे को क्लोरोसिस हो रहा है सीडलिंग्स में तो दो percent ferrous sulphate solution spray कर देना चाहिए। सीडलिंग्स जो हैं इसकी 20 से 25 दिन के बाद जर्मिनेशन के 20 से 25 दिन के बाद रेडी हो जाती हैं ट्रांसप्लांटिंग के लिए और ज़रूरी है कि हम जो है कि एडिक्वेट मॉइस्चर इंश्योर करें नर्सरी बेड्स में ताकि कोई रूट डैमेज ना हो जब हम सीडलिंग्स को निकालें तो। नेक्स्ट हम बात करते हैं dapog method की।
तो हमारे dapog method में क्या होता है कि हम इसमें सीडलिंग्स को बिना सॉइल के ग्रो करते हैं। तो जो सीड्स हम ग्रो कर रहे हैं राइस के, उनमें सॉइल नहीं होगा। तो अब क्या होता है इससे कि इस मेथड को हम क्यों अडॉप्ट कर पाते हैं? क्योंकि जो राइस का जो सीड है उसके एंडोस्पर्म में अपने आप इतना फूड होता है कि चौदह दिन तक सीडलिंग को ग्रो करा सके बिना किसी एक्सटर्नल एजेंट के, लाइक एयर, वाटर या सनलाइट के। तो इस वजह से हम कह सकते हैं कि राइस सीड्स जो हैं ग्रो कर जाते हैं। डेपॉग नर्सरी को क्रिएट करना बहुत ही आसान है और इसको हम ऐसी जगह पे लगा सकते हैं जो कि जहाँ से हम उसको अच्छी तरह से मॉनिटर कर सकें। तो इसमें क्या करते हैं कि रेज्ड अर्दन बेड्स बनाते हैं जिनका अराउंड वन मीटर स्क्वायर का शेप हो और उसको कवर कर देते हैं बनाना लीफ से या प्लास्टिक शीटिंग से। और इसका जो सरफेस है वो हम हम ध्यान रखते हैं कि वो काफ़ी हद तक लेवल होना चाहिए। फिर क्या होता है कि इसमें हम जो सीड स्प्रेड कर रहे हैं वो हमारे बाकी के जो तरीके हैं उनसे ज़्यादा हम इसमें सीड रेट लेते हैं, क्योंकि हमारी जो सीड्स होते हैं डेपॉग में दो सेंटीमीटर की डेप्थ पे जाते हैं। बट होता क्या है कि ट्रांसप्लांटिंग के टाइम पे इसकी जो सीडलिंग्स होती हैं वो थोड़ी छोटी होती है, तो उनको अलग करने में थोड़ा मुश्किल होता है। इसलिए बेटर रहता है कि हम थोड़ा ज़्यादा सीड लें। तो हम स्पीड सीड्स को स्प्रेड कर देते हैं इवन लेयर्स में, अप्रॉक्सीमेटली टू सेंटीमीटर की डेप्थ रखते हैं। उसके बाद फिर पानी डाल दिया उसके ऊपर और थोड़ा सा स्प्रिंकल करते हैं पानी और फिर कुछ दिन तक ऐसे ही दबा के रखते हैं ताकि सीड्स को मॉइस्चर मिल सके अच्छी तरह से। तो अगर आप इंसुलेशन नहीं देंगे तो फिर क्या होगा कि सीड्स जो है वो हमारे ड्राई आउट हो जाएंगे। नेक्स्ट हम इसमें थर्ड डे से बेड को कंटिन्यूसली फ्लडेड रखते हैं, थोड़ा सा एक थिन सी लेयर पानी की बना के रखते हैं उसको। डेपॉग सीडलिंग्स जो हैं वो जनरली नौ से चौदह दिन में ट्रांसप्लांटिंग के लिए रेडी हो जाते हैं।
और जैसे कि हमने पहले भी देखा था, ट्रांसप्लांटिंग के दिन पे फिर उसके बाद सिंपली रोल कर दो एंटायर सीडलिंग मास को और फिर उसको लगा दो।
हम बात करते हैं एस आर आई की, जिसका मतलब है सिस्टम ऑफ राइस इंटेंसिफिकेशन। तो सिस्टम ऑफ राइस इंटेंसिफिकेशन में जब हम नर्सरी रेज करते हैं तो हमारा सीड रेट अराउंड टू के जीज पर एक एकड़ रहता है। और इसमें हम जैसे हेल्दी हेल्दी सी सीड्स ले ली और उनको स्प्राउट कर देते हैं, तो वो प्री स्प्राउटेड सीड्स जो होती हैं उनको हम रेज्ड बेड पे सो करते हैं। तो नर्सरी बेड हम जैसे पहले बना रहे थे वैसे ही बनाते हैं। उसके ऊपर एक मैन्योर की एक लेयर डालते हैं, फिर उसके ऊपर स्प्राउटेड सीड्स डालते हैं और उसको दोबारा से उसके ऊपर एक और मैन्योर की लेयर से कवर कर देते हैं। मल्चिंग करते हैं उसके बाद पैडी स्ट्रॉ से और थोड़ा पानी डालते हैं उसको। बनाना लीफ को भी यूज़ कर सकते हैं क्योंकि उसे फिर ईजी होता है उसको उठाने में और ट्रांसपोर्ट करने में सीडलिंग्स को। तो इस तरह से हम इसकी नर्सरी प्रिपेयर करते हैं। तो एस आर आई का एक अच्छा टेक्निक है। इसमें क्या हुआ था कि जैसे हम बाकी सारे कन्वेंशनल मेथड्स यूज़ करते हैं तो हम बाकी सारों में इसके बाद जब हम राइस की ट्रांसप्लांटिंग करेंगे तो जनरली जो हमारे वेट नर्सरी मेथड है और उसके बाद का जो हम ट्रांसप्लांटिंग करते हैं तो उसमें हम काफ़ी सारा पानी यूज़ करते हैं। But then SRI technique जो है वो इस मिथ को ब्रेक करती है कि हमें राइस के लिए बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत है। तो जो हमारी वेट बेड नर्सरी जो हमने बनाई उसका फ़ायदा ये होता है कि वो जो है फील्ड के बिल्कुल पास होती है, उसकी वजह से उसे इरिगेशन मिल पाता है। सीडलिंग्स जो हैं वो बहुत ईज़िली ग्रो करती हैं बहुत तेज़ी से और उन्हें अपरूट करना भी काफ़ी ईजी होता है। इस तरह से ग्रो करने में डिज़ीज़ और पेस्ट की प्रॉब्लम कम होती है और ये ड्राई सीजन क्रॉप्स के लिए बहुत ही एक्सीलेंट रहता है। नेक्स्ट हमारे था ड्राई नर्सरी। तो ड्राई बेड नर्सरी का सबसे अच्छा फ़ायदा ये होता है कि सीडलिंग्स की जो रूट्स होती हैं वो बहुत स्ट्रॉन्ग डेवलप होती हैं और उन्हें निकालना भी बहुत आसान होता है। और क्योंकि ये डिपॉग नहीं है और ये लोग फील्ड के पास ही हैं तो हम इनको फार्मर के फील्ड के काफ़ी पास बने होते हैं तो कोई प्रॉब्लम भी नहीं होती है इसको इधर से उधर शिफ्ट करने में ट्रांसप्लांटिंग के टाइम पे। अब अगर हम बात करें डिपॉग की तो डिपॉग नर्सरी ये एक बहुत ही ज़्यादा फास्टेस्ट मेथड है सीडलिंग्स को रेज़ करने का। इसमें हमने देखा था कि हमने इसका जो एरिया है नर्सरी का वो भी कम रखा था। अब क्योंकि ये dapog method है, इसको बहुत ज़्यादा इरिगेशन की ज़रूरत नहीं है, तो हम इसको फार्मर के घर के पास भी बना सकते हैं। और इसमें अगर से इन केस अगर क्योंकि हमारा सीड रेट बहुत ले रहे थे हम सीडलिंग का, सीडलिंग को रेज़ करने में, तो क्योंकि हमने ज़्यादा सीड्स यूज़ किया है तो अगर कुछ सीड्स हमारी ख़राब भी हो जाती है, पेस्ट अटैक हो जाता है, कुछ हो जाता है, तो हम उन्हें रिप्लेस भी कर सकते हैं।
तो इस ऐसे ही हमने देखा कि हमारे जो राइस को हम अलग अलग कंडीशंस में ग्रो कर रहे हैं, उनके अलग अलग एडवांटेजेस हैं। तो चलिए आइए चलते हैं हम मेन फील्ड को प्रिपेयर करने में। तो जो हमारी मेन फील्ड है उसको प्लोइंग करते हैं तीन हफ्ते पहले, प्लांटिंग से पहले। उसके बाद जनरली हम क्या करते हैं कि अगर हम वेट मेथड ले रहे हैं तो हम उसमें फाइव से टेन सेंटीमीटर तक फील्ड को सबमर्ज करते हैं स्टैंडिंग वाटर में तीन दिन के लिए ट्रांसप्लांटिंग से पहले। और फिर उसके और उसमें हम ten turns F Y M और दस से बीस टन ग्रीन मैन्योर भी डालते हैं। तब हमारी जो सीडलिंग होती है वो अराउंड ट्वेंटी फाइव दिन पुरानी होती है। उसमें चार पांच लीफ स्टेज होता है तो हम उसको अपरूट कर देते हैं नर्सरी बेड से और ट्रांसप्लांटिंग करते हैं अराउंड तीन से चार सेंटीमीटर डीप। और जो हम स्पेसिंग रखते हैं वो ट्वेंटी बाई फिफ्टीन सेंटीमीटर्स या ट्वेंटी बाई टेन सेंटीमीटर की रखते हैं, जिसमें हम दो से तीन सीडलिंग्स पर हिल एक लाइन में प्लांट करते हैं। और अगर हम रैंडम प्लांटिंग कर रहे हैं तो दस से पंद्रह सेंटीमीटर, दस सेंटीमीटर बाय पंद्रह सेंटीमीटर का हम स्पेसिंग लेते हैं। डिपॉग नर्सरी अगर हम ले रहे हैं तो उसमें चौदह दिन पुरानी सीडलिंग होती है हमारी और उसको पाँच से छः सीडलिंग्स पर हिल के अकॉर्डिंग प्लांट किया जाता है। नेक्स्ट अगर हम देखते हैं फर्टिलाइज़र मैनेजमेंट की, तो फर्टिलाइज़र्स में हम सबसे पहले तीन स्प्लिट डोजेज में नाइट्रोजन देते हैं, हाफ एज बेसल डोज देते हैं, टॉप ड्रेसिंग वन फोर्थ से करते हैं around twenty to twenty five K G per hectare tillering stage पे। पैनिकल इनिशिएशन के एक हफ्ता पहले हम बीस से पच्चीस kilogram per hectare nitrogen apply करते हैं। पी टू ओ फाइव हम चालीस से पैंतालीस पर के जी पर हेक्टेयर करते हैं, के टू ओ तीन से तीस से चालीस के जी पर हेक्टेयर और जिंक सल्फेट हम चालीस के जी पर हेक्टेयर डालते हैं। अगर हमारी सॉइल सलाइन या सोडिक है तो हम जिंक सल्फेट थोड़ा बढ़ा देते हैं, हंड्रेड के जीज पर हेक्टेयर डाला जाता है। बायो फर्टिलाइजर्स भी यूज़ कर सकते हैं हम, जैसे कि ब्लू ग्रीन एल्गी या अजोला, तो उसको हम अगर यूज़ करेंगे तो twenty to twenty five K Gs nitrogen per hectare provide करेगा वो। तो इसी हिसाब से हमारा फर्टिलाइज़र मैनेजमेंट चलता है। फर्टिलाइज़र एप्लीकेशन के बाद सबसे इंपॉर्टेंट होता है हमारा वाटर का मैनेज करना। तो प्रॉपरली अगर वाटर को मैनेज किया जाए तो उससे हमारी टिलरिंग अच्छी होती है और नाइट्रोजन अपटेक बढ़ता है। वाटर मैनेजमेंट अच्छा होने से वीड की पॉपुलेशन भी कम होती है। प्रॉपर लेवलिंग होनी चाहिए फील्ड की और प्रॉपर ड्रेनेज भी होना चाहिए अच्छे से, ताकि हमारा जो इरिगेटेड फील्ड्स में वाटर है इफेक्टिवली मैनेज हो पाए। Around two to five centimetre water हम थ्रू आउट ग्रोइंग सीजन रखते हैं। और अगर टॉप ड्रेसिंग करनी है तो किसी फर्टिलाइज़र की, तो उससे पहले वाटर को ड्रेन आउट कर देना चाहिए और चौबीस घंटे तक वैसे ही रखना चाहिए। उसके बाद हमें टॉप ड्रेसिंग करनी चाहिए।
नेक्स्ट हम बात करते हैं राइस के हार्वेस्टिंग के बारे में। तो जैसे ही हमारे राइस के ग्रेन्स मैच्योर होते हैं तो उन्हें हमें फटाफट हार्वेस्ट कर देना चाहिए, क्योंकि अगर हम उससे ज़्यादा उसको रखेंगे तो क्या होगा कि ज़्यादा ड्राइंग हो जाएगी, सन से ड्राइंग हो जाएगी और उसकी वजह से क्रैक्स डेवलप हो जाएंगे, जिसकी वजह से ग्रेन शैटर हो सकते हैं। तो ग्रेन शैटरिंग को प्रिवेंट करने के लिए हम जैसे ही राइस के ग्रेन्स मैच्योर हुए वैसे ही उसको हार्वेस्ट कर देते हैं। अर्ली और मीडियम ड्यूरेशन की वेराइटीज़ में फ्लावरिंग के 25 से 30 दिन बाद करते हैं, जबकि जो लेट वेराइटीज़ होती है उसमें 35 टू 40 डेज़ की बात करते हैं, ताकि प्रॉपरली हार्वेस्ट हो सके। अराउंड 20 दिन बाद जब 50% फ्लावरिंग हो जाती है तो उसके बाद क्या होता है कि फील्ड को पूरी तरह से हम ड्रेन कर देते हैं, ताकि प्रॉपर ग्रेन फिलिंग हो पाए और जो ग्रेन्स हैं वो हार्ड हो पाए। मॉइस्चर कंटेंट पैडी का जो हार्वेस्टिंग के टाइम है वो अराउंड 20% होता है। जो हार्वेस्टेड ग्रेन्स हैं उनको हम फिर शेड में ड्राई कर देते हैं ताकि मॉइस्चर कंटेंट अराउंड 14% हो जाए, ताकि उसे स्टोर कर सके और फिर बाद में मिलिंग में यूज़ हो सके। अच्छे से ड्राई करने के बाद पैडी को मॉइस्चर प्रूफ स्टोरेज स्ट्रक्चर्स में अच्छे से स्टोर किया जाता है, और ताकि हमारी जो कर्नल क्रैकिंग या पेस्ट या पैथोजेंस ना लगे, स्टोरेज पेस्ट हमारे इसको अटैक ना कर पाए। कोस्टल एरियाज़ में जहाँ पे बहुत ज़्यादा साइक्लोन्स एक रेगुलर फीचर होते हैं, तो वहाँ पे क्या होता है कि पैडी सबमर्ज हो जाता है और फिर क्या होता है कि ग्रेन्स जर्मिनेट होना स्टार्ट कर देते हैं पानी के अंदर ही। जैसे ही पानी रिसीड होता है वाटर लेवल, वैसे ही वो जर्मिनेट करना स्टार्ट कर देते हैं। उससे क्या होता है कि बहुत ज़्यादा हैवी यील्ड लॉसेस होते हैं। तो इस चीज़ को मिनिमाइज़ करने के लिए directorate of rice research Hyderabad ने एक मेथड अडॉप्ट किया था कि सॉल्ट ट्रीटमेंट करते थे वो। तो उसमें क्या होता था, जो पैनिकल हैं सबमर्ज पैडी के, उसको 5% कॉमन सॉल्ट सोल्यूशन में डुबो देते थे ऑर्डनरी वाटर में। तो उससे क्या होता था कि सीड का जर्मिनेशन 10 से 12 दिन के लिए टल जाता था। तो उससे क्या होता था कि फाइनली हमारा जो है सीड 10-12 दिन बाद जब हमारा वाटर रिसीड हो जाएगा पूरा, उसके बाद अच्छे से जर्मिनेट होगी, तो उससे फिर हमारा जो लॉसेस हैं उससे बच सकते हैं।
तो हार्वेस्टिंग के साथ ही हम इस सेशन को समाप्त करते हैं। नेक्स्ट सेशन में हम बात करेंगे कि राइस में वीड्स और डिजीज़ेस, इंसेक्ट पेस्ट कौन-कौन से अटैक करते हैं। तो हमारे साथ बने रहने के लिए आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आज का सेशन पसंद आया हो तो आप लाइक कर सकते हैं, और आपकी जो भी क्वेरीज़ हों या कोई भी प्रॉब्लम हो या कुछ भी और एडिशनल चाहिए हो तो आप उसके लिए हमें कमेंट में रिप्लाई कर सकते हैं। Thank you.